हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे channel Kazma cook with Josh को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं Cheesy Chicken Popsicle Recipe. तो उसके लिए हमने देखे चिकन को अच्छे से धोकर फ्रेश रख लिया है। ये Ramzan Special Recipe है। तो उम्मीद करते हैं आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगी। प्लीज़ मेरे चैनल को support Karen. तो देखें आलू को भी हमने अच्छे से धोकर छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। इसी तरीके से गाजर को और इसी तरीके से हमने प्याज को भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। देखें तो चलें वेज और नॉन वेज को मिला के एक बहुत ही टेस्टी सी Ramzan Special Recipe बनाते हैं। तो सबसे पहले देखें एक जार में हमने चिकन को ले लेना है इस तरीके से। अब हमने एक लहसुन की भी कली को छिल के रखी थी, उसे भी हम डाल देते हैं। और हमने पानी ऐड नहीं करना, हमें ऐसे ही पीसना है, सूखा ही। तो चलें इसे हमने पीस लेना है। देखें इस तरीके से। अब एक कढ़ाई लेते हैं और उसमें 2 tbsp Oil डालते हैं, तेल। देखें अब इसमें हमने चिकन डालकर इसे अच्छे से थोड़ा देर चला लेना है ताकि ये थोड़ा सा वाइट हो जाए। अब इसमें हमने कुछ मसाला ऐड करना है। तो देखिए इसमें हाफ़ टी स्पून हमने रेड चिली डालना है पाउडर, और हाफ़ टी स्पून हमने इसमें Chilli Flakes डाला है जिसे कुटी हुई मिर्च भी कहते हैं, और half teaspoon Garam Masala Powder, half teaspoon Black Pepper, half teaspoon इसमें हमने नमक ऐड किया है। और इसे अच्छे से हमने मिला लेना है ताकि मसाला थोड़ा सा इसमें भुन जाए। देखिए इस तरीके से। देखिए इसे अच्छे से हमने भून लिया है 2-4 हाथ। गैस का फ्लेम अभी हमारा मीडियम है। अब इसमें हमने 2 आलू को भी चॉप्ड करके डाल लिया है और 2 गाजर को भी हमने चॉप्ड कर लिया। आप अपने हिसाब से इसे चॉप्ड कर सकते हैं, कोई भी शेप दे सकते हैं। और एक हमने प्याज को भी चॉप करके डाल लिया। अब इसमें हाफ़ टी स्पून हम नमक डालते हैं, चूँकि सब्ज़ी हमने ऐड की है तो सब्ज़ी के अकॉर्डिंग हमने नमक डालना है। अब हाफ़ टी स्पून इसमें हमने हल्दी पाउडर ऐड करना है। इससे हमारे चिकन और सब्ज़ी की कलर बहुत ही अच्छी सी बनकर आएगी। हल्दी पाउडर डालने के बाद थोड़ा हमें भून लेना है ताकि हल्दी हमारी कच्ची नहीं रहे। अब देखिए इसमें 1 कप हमने पानी डालना है, आप अपने अंदाज से डाल सकते हैं। और इसे बबल आने के बाद हमें लीड लगा देना है। लीड लगाकर हमें 3 से 4 मिनट तक इसे पकाना है। तो देखिए 3 से 4 मिनट हो चुका है। अब इसका लीड हम हटाते हैं।
देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है हमारे चिकन और सब्ज़ी में। देखिए आलू और जो गाजर हमने डाला था वो भी पक चुका है। अब हमने चिकन को थोड़ा सा मैश कर लेना है, देखें इस तरीके से, ताकि इसे जब हम स्टिक में लगाएं तो वो एक दूसरे में चिपके। और देखें इसे इस तरीके से हमने भून लेना है दो हाथ। अब इसके बाद हमने दो हरी मिर्च भी डाली है चॉप करके, आप अगर चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हमने थोड़ी धनिया की पत्ती डाली है, फ्रेश धनिया की पत्ती, इससे बहुत ही टेस्टी फ्लेवर आता है। अब देखें इसे हमने भून लेना है। अब हमने इसे साइड करके इसी कढ़ाई में एक बटर का क्यूब डालना है और थ्री टीस्पून हमने इसमें मैदा डालना है और उसे अच्छे से भून लेना है। देखिए कढ़ाई को थोड़ा सा तिरछा करके हमने इसी कढ़ाई में इसे भून लेना है दो चार हाथ। उसके बाद इसमें हमने दूध ऐड करना है। ये हाफ कप दूध है नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे। अब इसे भी हमने इसमें डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि लम्स नहीं पड़े। और देखिए इसे भून लेना है। अब इसमें मिक्स कर लेना। ये हमारी जो चिकन और सब्ज़ी है उसको बांधने में काम आएगी, बैंडिंग में काम आएगी। देखिए अच्छे से भुन चुका। अब थ्री टीस्पून हमने इसमें टमाटो सॉस डालना है और टू टीस्पून इसमें हमने चिली सॉस डाला। आप चाहें तो इसे पहले भी डाल सकते हैं। अब इसे हमने चलाकर इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है कम से कम आधा घंटा। अब देखिए हमने हाफ कप मैदा लिया है और देखिए इसमें हमने ब्रेड क्रम लिया है वन कप और वन कप हमने सेवई लिया, उसे दोनों को हमने मिला लेना है। इससे बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है चिकन पॉप्सिकल। अब देखिए हमने स्टिक ले लिया है। स्टिक को भी हमने एक घंटा पानी में फुला कर रख दिया था ताकि ये जले नहीं। एक बॉल में हम हाफ कप मैदा लेते हैं और हाफ टी स्पून इसमें हमने ब्लैक पेपर लिया है, हाफ टी स्पून Chilli Flakes और हाफ टी स्पून इसमें हमने नमक ऐड किया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें एक कप के अंदाज़ लगभग पानी डालकर इसे अच्छा सा इसका बैटर बना लेते हैं। देखिए हमें बहुत ज़्यादा ना पतला करना है और ना ही गाढ़ा रखना है इसका बैटर, क्योंकि हमने इसमें डिप करना है चिकन को। तो देखिए सबसे पहले हाथ में तेल लगा लेते हैं। अब हमने जो चिकन का डो बनाया है उसे भी हम हाथ में लेकर इसमें थोड़ा हमने चीज़ डाल देना है। देखें अब हमने स्टिक इसमें डालकर इसे अच्छे से फोल्ड कर लेना है ताकि इसका चीज़ निकले नहीं। और देखें इसे दबा दबा कर हमें चारों तरफ से एक शेप दे देना है। देखें इस तरीके का शेप, देखिए कितना बढ़िया सा शेप हमारा बनकर तैयार हुआ। अब हमने मैदे में इसे डाल देना है और इसे बराबर कर लेना है। हमने इसमें डाला है इसलिए कि ताकि ये एक जगह पे स्टेबल रहे। अब देखिए दूसरा भी हमने इसी तरीके से तैयार कर लेना है। डो को बीच में फैलाते हुए हमने इसमें चीज़ बीच में भर देना है। अब इसमें स्टिक लगाकर इसे हमने फोल्ड कर देना है। जहाँ पे कमी रहेगी चिकन की तो हम वहाँ पे लगा देंगे थोड़ा। अब देखिए इसे भी हमने मैदे में अच्छे से लगाकर इसे हमने साइड में रख देना है। सारे चिकन को हमें इसी तरीके से तैयार कर लेना है स्टिक को। अब देखिए हमने इसमें जो हमने बैटर बनाया था उसमें हमने डिप करना है। उसके बाद जो हमने सेवई और ब्रेड क्रम का जो है उसमें हमने इसे अच्छे से दबाना नहीं है, बस इसमें घुमा देना है, घुमा कर निकाल देना है ताकि जो सेवई है वो दिखे, वो थोड़ी खड़ी रहे। तो देखिए इसी तरीके से हमने घुमाते हुए निकाल लेना है। इसी तरीके से हमने सारे चिकन को तैयार कर लेना है। तो देखिए हमारा Cheesy Chicken Popsicle बनकर तैयार है। सारा हमने इसी तरीके से बनाकर रख लेना है और फिर फ्राई कर लेना है। तो चलते हैं इसे फ्राई करते हैं। तो देखिए 400 ग्राम हमने तेल लिया है और इसे अच्छे से हमने गरम कर लिया है। पहले गैस का फ्लेम हाई रखकर हमने गरम किया है, उसके बाद फिर गैस का फ्लेम मीडियम पर हमने इसे डाल देना है। देखिए अब इसे हमने पलट लेना है एक एक करके। जब एक साइड अच्छे से हो जाए तब हमने दूसरी साइड पलटना है इसे, नहीं तो ये टूट जाएगा। देखें एक साइड अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसे हमने दूसरी साइड फ्राई कर लेना है। कितना बढ़िया सा कलर आया है हमारे Cheesy Chicken Popsicle का। तो चलिए इसे हमने निकाल लेना है, ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। देखिए कितना क्रिस्पी, कितना क्रंची लग रहा है। Ramzan Special Recipe हमारी बनकर तैयार है। अब चलें इसे हमने डिश आउट करनी है कि बनी कैसी है। तो चलें इसे चेक करते हैं कि बनी कैसी है। देखें कितनी क्रिस्पी, कितनी करारी सी बनकर तैयार हुई है। तो चलें अंदर से चेक करते हैं कि बनी कैसी है। देखें कितनी जूसी और चीज़ी एकदम बनकर तैयार हुई है। चीज़ कितना अच्छे से मेल्ट हुआ है। तो देखें आज शाम हम और आप मिलकर इसे टेस्ट करते हैं कि बनी कैसी है। दिख तो बहुत ही अच्छी रही है, तो बनी भी बहुत ही लाजवाब है। तो हम और आप मिलकर आज शाम में इफ्तार पे इसे ट्राई करते हैं। आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो मेरी रेसिपी दूसरे तक ज़रूर शेयर करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है, और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, इससे आने वाली मेरी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। इन सारी इन रेसिपी की INGREDIENTS हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप वहां से लें और इजी वे में बनाएं। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी एक नई पुरानी एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए JAI JAWAN JAI KISAAN, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.